थोड़ा लो फील लग रहा है मुझे, क्योंकि आफ्टर वॉचिंग Shaheed Sardar Udham Singh, हालांकि मूवी का नाम Sardar Udham है लेकिन मैं बोलूँगा Shaheed Sardar Udham Singh, इस पर्टिकुलर मूवी देखने के दौरान या मूवी देखने के बाद कई वक्त तक ये मूवी आपके माइंड में रह जाएगी। और मैंने इसको रात को देखा और मैं यकीन करोगे आप लोग, मैं रात भर सो नहीं पाया हूँ इसका क्लाइमैक्स देख के। आपने पढ़ा होगा जलियांवाला बाग के बारे में, लेकिन इतना रियलिस्टिक वे में जो जो चीज़ें वहाँ पर हुई है वो किसी मूवी में देखना या बताना बहुत बड़ी बात है। और जिस तरह से सुजीत सिरकार ने यहाँ पर इस मूवी में बताया है वो मैसेकर है, वो मतलब यार आपके रोंगटे खड़े कर देगा, आपको अंदर से इतना एंगर लेकर आ जाएगा, आप इमोशनल, आप पेन फील कर पाओगे और वो चीज़ वर्ड्स में डिस्क्राइब नहीं कर सकते। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस वजह से इस मूवी को देखें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको मूवी के पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पॉइंट्स बताऊंगा। Hello everybody, welcome to Arhaan Entertainment. तो यार आज हम लोग बात करेंगे Sardar Udham, जो कि रिलीज हुई Amazon Prime videos पर। मूवी की overall length two hour forty two minutes की और इसमें नजर आते हैं Vickykaushal, इसे डायरेक्ट किया सुजीत सिरकार ने। मूवी की कहानी सेट है नाइनटीन नाइनटीन से लेकर नाइनटीन फोर्टी के बीच में, यानी कि जलियांवाला बाग में जो इंसिडेंट हुआ था, तो उस इंसिडेंट के बाद ने जो रिवेंज की ठानी थी, अब उस रिवेंज को उन्होंने ब्रिगेडियर जनरल माइकल ओडवायर से किस तरह से लिया था, फिर उस रिवेंज के बाद Sardar Udham Singh के साथ क्या कुछ हुआ था, ये सब कुछ जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी ये पर्टिकुलर मूवी। मूवी का जो नेगेटिविटी वो है इसकी length, two hour forty two minute की ये मूवी, और वाकई में वो लेंथ आप महसूस कर पाते हो क्योंकि जो इसका एग्जीक्यूशन है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो है। उसके अलावा मूवी को एसिमेट्रिक रखा है, यानी कि कोई भी चीज़ सीधा सीधा नहीं रखा है। कभी आपको नाइनटीन नाइनटीन का सीन देखने को मिलता है, कभी आपको नाइनटीन थर्टी थ्री का, कभी थर्टी फोर का। तो उस वजह से जो एक नॉर्मल ऑडियंस है वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकती है, लेकिन हम जैसी ऑडियंस जो इस तरह की मूवीज देखना पसंद करती है उनके लिए किसी ट्रीट से कम है नहीं। लेकिन जो एग्जीक्यूशन वो मैं फिर से बोल रहा हूँ कि अच्छा हो सकता था। ये दो चीज़ तो इस पर्टिकुलर मूवी की नेगेटिविटी है। लेकिन लेकिन अगर पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करो तो मूवी की जो कहानी है, जिस तरीके से एकदम रिसर्च करके इसको लिखा है और डायरेक्ट किया, तो उसलिए भाई मैं हैट्स ऑफ कहता हूँ यार, मज़ा आ गया देखकर। उसके अलावा मूवी का आर्ट डायरेक्शन और सिनेमेटोग्राफी, नाइनटीन नाइनटीन और नाइनटीन फोर्टी के बीच की जो चीज़ें थी, चाहे उनके कॉस्ट्यूम्स हो, चाहे वो सेट डिज़ाइन हो, हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छी तरह से प्रेजेंट किया और आपको उसी दौर में लेके चला था, जो कि बहुत अच्छा लगता है। बी जी एम बहुत अच्छा, और मूवी में कहीं ना कहीं जो डायलॉग्स है, उस डायलॉग्स के ज़रिए हम कहीं ना कहीं उधम सिंह के अंदर की जो एक एंगर है वो हमारे अंदर महसूस कर पाते हैं। जब भी वो माइकल ओडवायर कुछ स्पीच बोलता है हमारे हिंदुस्तान के खिलाफ या हमारे हिंदुस्तानी लोगों के खिलाफ, तो वो गुस्सा हम लोग महसूस कर पाते हैं। और सोचो कि उस वक्त उधम सिंह के अंदर क्या एंगर होगा। और मैं क्या ही कहूँ यार, आज मेरे पास बिल्कुल भी अल्फाज नहीं है। शहीद भगत सिंह हो या Shaheed Sardar Udham Singh हो, इन जैसे वीर लोगों की वजह से आज हमारा इंडिया आज़ाद हुआ है। और क्या ही कहूँ यार मैं आप लोगों को, मूवी का स्क्रीन पे अच्छा है लेकिन वो थोड़ा स्लो है, तो उससे थोड़ा आप लोग मैनेज कर लेना। मूवी का जो क्लाइमैक्स है, फिर से एक बार बोल रहा हूँ, क्लाइमैक्स is worth watching यार। जो भी इस मूवी की खामियां है वो उसके क्लाइमैक्स में आके बिल्कुल भी हो जाती है और क्लाइमैक्स आपके माइंड से नहीं निकलेगा, यकीन मानो। आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना जो लोग इस पर्टिकुलर मूवी को देखेंगे। उसके अलावा मूवी में अगर कैरेक्टराइजेशन की बात करें तो हर एक कैरेक्टर को बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर प्रेजेंट किया और स्पेशली Sardar Udham Singh के कैरेक्टर को जिस तरह से यहाँ पे बताया, जो लेयर्स उनके कैरेक्टर्स में बताया और जो चीज़ आप कहीं ना कहीं उधम सिंह से कनेक्ट हो जाते हो, वो इस मूवी की सबसे एक प्लस पॉइंट है। एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात को तो Vickykaushal ने अच्छा काम किया, मतलब ज़्यादा बेस्ट तो नहीं कह सकते लेकिन अच्छा काम किया। जो उनके एक्सप्रेशन थे कई जगह पे मतलब एकदम नील बटे सन्नाटा था, लेकिन कुछ जगह पे उनके एक्सप्रेशन बहुत ही ज़्यादा काबिल तारीफ थे और स्पेशली क्लाइमैक्स में मुझे उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा लगा, डायरेक्शन मुझे बहुत अच्छा लगा इस मूवी का। एंड कुल मिला के ये एक ऐसी कहानी जो पूरे हिंदुस्तान के लोगों को जानना बहुत ज़रूरी था और काफ़ी रिसर्च कर कर इस मूवी को बनाया, जैसा मुझे महसूस हो रहा था इस मूवी को देखते दौरान। अब आप लोग को क्या होगा मुझे घंटा नहीं फ़र्क पड़ता, और अगर आप लोग देखोगे या नहीं देखोगे तो उससे भी मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। बस मेरा काम ये है, ये बताना कि भाई ये मूवी कैसी है और ये क्यों देखनी चाहिए क्यों नहीं देखना चाहिए। तो बस यार इस वीडियो में इतना ही, पेरेंटल गाइडेंस में इतना ही बोलूँगा, मूवी में अश्लील कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ वायलेंस के सीन्स है और वायलेंस के सीन्स ऐसे हैं जो किसी का बाप नहीं सोच सकता। और वो आपको, मैं क्लाइमैक्स की बात कर रहा हूँ, क्या ही कहूँ मैं आप लोगों से। और मैं इस पर्टिकुलर मूवी को रेटिंग दूंगा एट आउट ऑफ टेन। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही। I hope यार, पता नहीं मेरी एनर्जी थोड़ी लो महसूस कर रहा हूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं इस पर्टिकुलर मूवी के बारे में क्या बोलूँ। तो यार बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.